अगर question की बात करें तो start में होता है कि हम approach नहीं सोच पते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप 3 घंटे 4 घंटे उसी question पर लगे हुए हो कि हाँ इसको मैं खुद करके रहूँगा अब trees से पहले recursion, stacks, queues यह सब पढ़ना चाहिए DP से पहले हमें recursion आना चाहिए अगर नहीं आएगा तो हम वो basic questions भी नहीं कर पाएंगे तो at least आपको हर topic की कुछ prerequisites होते हैं वो आने चाहिए तो अगर आप sequence में पढ़ेंगे तो वो आपको आएगा ही Hi everyone, my name is Naman Gupta Generally, DSA सीखते हुए almost लोग कुछ common mistakes करते हैं तो इस वीडियो में वो सभी common mistakes के बारे में बात करेंगे ताकि आपकी progress speed जो DSA learning की है वो increase हो जाए और इसी के साथ मैं mention करना चाहूँगा कि मैंने खुदने भी इन में से काफी सारी गलतिया करी है जो मुझे time के साथ realize हुई अगर मुझे भी इन सब चीजों के बारे में पहले से पता होता तो शायद DSA और better way में और और थोड़ा जल्दी कर पाता हूँ सो बिफोर स्टार्टिंग अगर आपको वीडियो पसंद आए देन दो लाइक शेयर अंड कमेंट और अल्सो सब्सक्रेब कोडिंग निंजा चानल फोर मोर साच अमेसिंग करने तो चलिए वीडियो स्टार्ट करें सबसे first mistake जो generally 60% लोग करते ही है कि वो कोड को अपने local compiler जैसे कि VS code पर ही कुछ test cases के लिए run करके देखते हैं और उन पर चल जाने के बाद होने लगता है कि उनका code एकदम सही है बट हो सकता है कि आपने उस टेंप चेक करते हुए edge test cases या larger जो input वाले test cases होते हैं वो miss करते हों अफ़ोर्स larger input वाले तो आप चेक भी नहीं कर सकते हैं तो आपका गलत code भी आपको सही लगता है क्योंकि local compiler पर maximum आप 5-6 case इतने ही चेक कर पाएंगे वो भी छोटे वाले ही तो I'll suggest कि code भले ही आप local compiler पर करो पर उसके साथ ही online compiler पर भी चेक करते रहो क्योंकि वो आपका code 100-200 at least जो test cases होते हैं जितने different possible है उन सब पर चेक करता है ने तो कई लोग ऐसे शुरू में एक दो महीने सिर्फ local compiler पर करते हैं और बाद में जब उन्हें realize होता है कि उन्हें कितनी बड़ी गलती करी है तो उनका उतना ही टाइम वेज जाता है क्योंकि उन्हें वापिस अपने वो सारे code चेक करने होते हैं अपनी गलतियां cross check करने होते हैं कि कहां कहां उनका code गलत था next mistake जो लोग करते हैं कि वो हर दूसरे दिन अपना learning source जो है वो change करते हैं अब इसमें मैं यह नहीं कहूंगा कि उनकी गलती है because resources अब इतने जादा available है कि confusion होता ही है तो इसमें I will suggest कि उनको अपने according कोई भी जो एक source better लगे वो choose कर लीचे इसमें mention करूंगा कि सारे sources जो होते हैं जितने भी आपके पास available है almost सारे ही अच्छे हैं तो जो आपको लगे कि हाँ यह आपके लिए better है उसको choose करें और उसी से सीखें इसे एक benefit यह होता है कि आप sequence में चलते हैं जैसे कि अब trees से पहले recursion, stacks, queues यह सब पढ़ना चाहिए DP से पहले हमें recursion आना चाहिए अगर नहीं आएगा तो हम वो basic questions भी नहीं कर पाएंगे जैसे कि हम trees में वो level wise traverse करते हैं यह सब चीजे करते हैं उसमें stacks का queues का बहुत use होता है इसी तरह DP में जो brute force सबसे पहले हम approach लिखते हैं उसमें recursion का use होता है तो sequence में चलो और एक ही source अपना finally नेक्स्ट common mistake जो लोग करते हैं कि वो directly best solution पर jump करते हैं उनको लगता है कि interview में best solution ही देनी होती है तो सीधा हम वही क्यों ना लिखे बट ऐसा नहीं होता है interview के time भी हम हमेशा brute से start करते हैं उसके बाद best solution की तरफ move करते हैं फिर हमें यह चीज माइंड में रखनी चाहिए कि अगर हम सीधा best solution लिखने का try करेंगे तो हो सकता है हम वह problem solve भी ना कर पाएं तो हमेशा एक जो भी possible solution आपके mind में आ रहे ही हो पहले वो लिखें और उसके बाद उसको धीरे धीरे optimize करें अगर मैं DP का ही example लों तो उसमें सीधा bottom approach नहीं लिखनी चाहिए कभी भी हमेशा जो brute force वाली recursive approach जो होती है वो लिखनी चाहिए उससे आपको idea लगेगा कि उस question में कितनी states change हो रही है और अगर आप memoize भी करते हैं तो किन-किन states के according memoize करना होगा जब आप यह recursive वाली brute force approach लिख दे उसके बाद top-down जो memoization approach है उस पर move करें फिर जब top-down लिख देते हैं उसके बाद bottom-up पर move करना चाहिए अगर हम सीधा उसको लिखने की सोचेंगे न तो हम वो question ही कभी solve नहीं कर पाएंगे और सिर्फ ही DP नहीं कोई भी topic हो हमेशा मेरा suggestion यही रहेगा कि जो भी possible approach आपके mind में आ रही हो पहले उसको लिखें और उसके बाद देखें कि हां यहां यहां आपका extra work हो रहा है यहां मैं sorting लगा दूँ प्रियोरिटी क्यू यूज कर दूँ या array का यूज कर दूँ या कुछ भी ऐसा यूज करके मैं कम कर सकता हूं उसके बाद वो optimizations करें उससे at least आप लिख पाएंगे अगर directly jump करेंगे तो नहीं हो पाता है और यह गलती almost सभी करते हैं मैंने भी बहुत बार करी है specifically मैंने DP के case में तो बहुत ही जादा बार करी है next mistake है कि एक चीज को बहुत जादा time मन तो भले ही वह topic हो या question अगर question की बात करें तो start में होता है क कि हम approach नहीं सोच परते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप तीन घंटे चार घंटे उसी question पर लगे होए हो कि हाँ इसको मैं खुद करके रहूँ है instead आप hint के तरफ move कीजिए and उसके बास solution की तरफ move कीजिए हाँ मैं यह जरूर बोलूँगा कि अगर आप solution भी देखते है हो सकता है कि जब आगे के topics आप कर रहे हो तो आपका previous topic भी clear हो जाये for example अगर किसी को stacks and queues में problem हो रही है उन्हें लगता है कि उनको उतना confidence नहीं आया है तो जब आप trees और graphs के question करोगे तो उसमें काफी जादा stacks और queues का भी use होता है जब उनके questions कर रहे होगे तो उनकी फिर स skills improve ही नहीं करते हैं मैं यह कहना चाहूंगा कि जितनी coding skills important है उतनी ही debugging skills भी important है तो अपने code को हमेशा खुद से ही debug कीजिए बहे ही print statement लगाए dry run करें या कुछ भी कीजिए बट खुद debug कीजिए because आगे ही time में आपकी debugging skill आपके काफी जादा काम हाती है और हमें अगर interview में भ आपको खुद करना होगा तो आपको debugging भी अच्छे से आनी चाहिए बर कई बार इसमें ये भी हो जाता है कि हम कई देर तक सोचते रहे हमें अपनी गलती मिले ही नहीं उन cases में होता है कि कभी-कभी हम छोटी-छोटी mistake कर देते हैं for example कही i++ करना है हमने i-minus-minus कर दिया हमने सप्राइब कर दिया तो उसकी वज़े से वह गलती हो रही है और यह इतना चोटा सा एरर होता है कि हम वह देख भी नहीं पाते है तो इस case में आप उस code को पूरा erase कीजिए और शुरू से वापिस लिखी जब वापिस लिखते है तो सेम mistake कभी repeat नहीं होती है इसलिए तो या प्राक्टिस के लिए तो कई बार होता है कि कोई question हमें नहीं समाझाए तो हम उसका solution देखते हैं और आगे move कर जाते हैं बट ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए क्योंकि जितना हो सके हमें अपमारी coding practice होनी चाहिए हमें code लिखते रहना चाहिए तो solution अगर पढ़ भी ली है तो बेटर हिता है कि आप उसको code करके try करो और देखो कि अब तो कोई problem नहीं हो रही है और बात की बात तो फिर भी ठीक है लोग शुरू में भी करते हैं कि paper pen की मदद से code लिखते हैं या paper pen का आप dry run में use कर लिजिए approach लिखने में कर लिजिए dry code लिखने है तो भी कर लिज उसके लिए laptop का ही use करें हाँ compiler के बिना भी आप coding करने के practice कर लिजिए because कुछ companies जैसे कि मैं google का example दूँगा तो जब उसका interview होता है तो गूगल डॉक्स पे code करवाते हैं उसमें आप check नहीं कर सकते नहीं आपका कुछ red mark होगा नहीं कुछ और पता चलेगा कि क्या error है और क्य होंगा कि लोग अपने comfort zone में रहते हैं DSA के practice के time ये 3 cases में होता है तो मैं आज ये 3 cases अभी discuss करना चाहूंगा सबसे पहला है कि हम शुरू में topic wise question solve करते हैं बट कई लोग क्या करते हैं कि last तक भी topic wise करते रहते हैं बट इससे ये problem होती है कि जब test में question आता है तो उन्हें समझ ही नहीं आता है कि ये कौन से topic का है तो I suggest कि at least 100 to 150 questions last में randomly practice करो ताकि आपको पता लग जाए कि कहा पर DP का use हो रहा है कहा प्रायरिटी क्यू का हो रहा है कहा कोई graph का algorithm लग रहा है इस तरह से सब चीज पता लगाज़े second case होता है कि अगर suppose में किसी को graph के questions अच्छे से solve हो रहे है या और trees के नहीं हो रहे है तो generally वो फिर graph के question ही करता रहता है और trees के questions को ignore करता है instead आपको क्या करना चाहिए जो आपकी weak zones है उन पर बलकि सबसे पहले focus करना चाहिए अगर आपको लगता है कि graphs के आपसे अच्छे से हो रहे हैं और trees के उस समय आप एक बार बीच में रोकिए और trees के जितने हो सके उतने questions प्राक्टिस कीजिए थर्ड जो stage है comfort zone की उसमें है कि लोग अपना level of questions increase ही नहीं करते हैं वो easy medium करते हैं तो उसी पर अटके रहते हैं जो easy medium questions होते हैं वो आपकी approach build करना और आपको चीजे सिखाने के लिए जरूर helpful होता है बट जो हमारे test होते हैं हमारे interviews होते हैं उसमें हमीशा medium hard questions पूछा जाता है तो कभी भी सिर्फ easy medium पर नहीं अटके रहें पहले हां कुछ easy medium कीजिए बट उसके बाद practice के लिए medium hard questions भी उतने ही important होते हैं तो जनरल ये तीन जगे होती है जहां लोग अपने comfort zone में रहते हैं भार निकलना चाहिए तो guys ये common mistakes ही जो generally लोग करते हैं अपनी DSA की preparation के time अगर आपने ये video देखी है तो इन सभी mistakes का ध्यान रखें ताकि आपके साथ ये नहीं हो और इसके अलावा अगर आपके साथ आपने कोई गलती करी हो और वो इस list में mention नहीं हो तो आप वो comment करके जरूर बताएं बिकॉस हो सकता है कि आपने तो वो कर दी लेकिन और लोग भी कर रहे हूं तो उनकी काफी ज़्यादा है साथ में मैं mention करना चाहूंगा कि अगर आप beginner है और foundation plus dh से पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए coding in jazz का काफी अच्छा dh से प्लस foundation का course है इस course में आपको one is to one doubt support भी मिलता है और एकदम structured और काफी अच्छे वे में इस course को बनाया गया है और इसके अलावा अगर आप पढ़ चुके हैं और आपको सिर्फ और सिर्फ ट्राक्टिस करनी है तो आप score studio ज़रूर ट्राइ कीजिए वहां पर free of cost आप topic wise company wise questions प्राक्टिस कर सकते हैं साथ में काफी अच्छे अच्छे guided path भी बने गया है और सिर्फ dh से कहीं नहीं दो लाइक शेयर और कमेंट और अलसो बताएं कि आपको किस तरह की और वीडियो चाहिए keep learning and stay tuned to coding ninjas channel thank you